इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूँ instagram ki dusri id kaise banaen। अगर आप पहले से एक आईडी बनाए हुए हैं इंस्टाग्राम का और यहाँ पे आप इंस्टाग्राम का दूसरी आईडी बनाना चाहते हैं, लेकिन अगर आपको पता नहीं है instagram ki dusri id kaise बनाया जाता है तो इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। फिलहाल आप देख सकते हैं ये रहा हमारा एक आईडी और यहाँ पे मुझे इंस्टाग्राम का दूसरा आईडी बनाना है। चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे आप भी इंस्टाग्राम को दूसरा आईडी बना सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो इंस्टाग्राम का दूसरा आईडी बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, बस आपको वीडियो को शुरू से लेकर के लास्ट तक पूरा देखना है, एक भी स्टेप मिस नहीं करना है, नहीं भगा करके वीडियो को देखना है। अगर आप वीडियो को आगे करके देखिएगा तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले तो आपको इंस्टाग्राम का दूसरा आईडी बनाने के लिए इंस्टाग्राम को ओपन करना है, यानी कि खोल लेना है, और यहाँ पे सबसे लास्ट में जो प्रोफाइल का ऑप्शन होता है यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अगर आप यहाँ पे होम पेज पे है तो प्रोफाइल पे आ जाइए और प्रोफाइल पे आने के बाद आपके सामने ऊपर के साइड में एक यूजर नेम देखने को मिल जाएगा। अगर आपको यहाँ पे पहला आईडी बना हुआ है तो ऊपर के साइड में यूजर नेम जरूर आपको देखने को मिलेगा। सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे यूजर नेम पे जैसे आप क्लिक करते हैं आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे पहला वाला आईडी देखने को मिल जाएगा, यानी कि जो अभी हमारा आईडी है वो आईडी देखने को मिल जाएगा, और यहाँ पे नीचे के साइड में एड अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सिंपली आपको यहाँ पे एड अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। पहला है login into exit account और यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है क्रिएट ए न्यू अकाउंट। अगर आप यहाँ पे इंस्टाग्राम ओपन करते हो, अगर आपका पहला आईडी यहाँ पे लॉगिन नहीं है, फिर भी आपको यहाँ पे क्रिएट न्यू अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। सिंपली आपको यहाँ पे क्रिएट न्यू अकाउंट पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको एक यूजर नेम बनाने के लिए बोला जाएगा, क्योंकि इंस्टाग्राम चलाने के लिए आपके पास यूज़र नेम और पासवर्ड होना चाहिए। तो यहाँ पे वही वाला आपका यूज़र नेम बनाने के लिए बोला जाता है। तो यहाँ पे सिंपली हम एक यूज़र नेम बना लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने एक यूज़र नेम बना लिया information dash two zero two zero two zero. इस प्रकार से आपको कुछ भी यूज़र नेम बना लेना है जो पहले से नहीं बना हो, और यहाँ पे अगर पहले से बना होगा तो यहाँ पे नीचे के साइड में आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे कोई भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे डायरेक्ट आप सेलेक्ट कर लीजिएगा या फिर अपने हिसाब से यहाँ पे बना लीजिएगा, यहाँ पे ले लेगा। उसके बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे जैसे आप क्लिक करते हैं आपको एक नया पासवर्ड बनाने के लिए बोला जाएगा। पासवर्ड में कैपिटल लेटर, स्मॉल लेटर और नंबर सब मिक्स करके आपको बनाना है। तो चलिए यहाँ पे हम एक नया पासवर्ड बना लेते हैं। यहाँ पे मैंने एक नया पासवर्ड बना लिया। पासवर्ड बनाने के बाद जो आपको नीचे के साइड में नेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिल रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। पहला है डायरेक्ट कंप्लीट साइन अप का और यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है एड न्यू फोन नंबर और ईमेल आईडी। तो यहाँ पे सिंपली हम कंप्लीट साइन अप पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। लोडिंग लेगा, आपको थोड़ा देर इंतजार करना है। उसके बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे डायरेक्ट आपको स्किप का जो बटन देखने को मिल रहा है इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे फिर से आपको स्किप वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। फिर से आपको नीचे के साइड में स्किप का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे आपको प्रोफाइल फोटो लगाने के लिए बोला जाएगा।
एड ए फोटो पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको चूज़ फ्रॉम लाइब्रेरी पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपका फ़ोन का गैलरी खुल जाएगा। आप अपना गैलरी से कोई भी एक फ़ोटो यहाँ पे लगा सकते हैं। तो यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए हम ये वाला फ़ोटो ले लेते हैं। फ़ोटो लेने के बाद सिंपली आप इसको बड़ा छोटा कर सकते हैं अपने हिसाब से और यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। आपका प्रोफाइल फ़ोटो यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे फिर से आपको जो है स्किप का जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है इस पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे आने के बाद ऊपर के साइड में जो आपको नेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिल रहा है यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे हमारा इंस्टाग्राम का दूसरा आईडी बन के रेडी हो गया। अगर मुझे अपना पहला आईडी में जाना है तो सिंपली हम यहाँ पे प्रोफाइल पे दो बार क्लिक करेंगे और यहाँ पे स्विच अकाउंट पे क्लिक करते आप पहला आईडी पे आ जाइएगा। या फिर यहाँ पे दूसरा तरीका ये भी है, ऊपर के साइड में आपको क्लिक करना है यूजर नेम के बगल में और नीचे के साइड में आपका दूसरा आईडी होता है उस पर क्लिक करके आप डायरेक्ट दूसरा आईडी पे आ सकते हैं।